कैनबिस या मारिजुआना दुनिया भर में सबसे लोकप्रिय मनोवैज्ञानिक पदार्थों में से एक है, खासकर किशोरों के बीच। हालांकि भांग के नशे के गुणों की बारीकियों पर अभी भी बहुत बहस चल रही है, लेकिन भांग निर्भरता विकार को आधिकारिक तौर पर DSM-5 में वर्गीकृत किया गया है और लंबे समय तक भारी उपयोग पर निर्भरता के स्तर का कारण बताया गया है। कैनबिस सेटिवा पौधों के फूलों से आता है, जिसमें कैनाबिनॉइड्स नामक छोटे वसा घुलनशील साइकोएक्टिव अणुओं के सांद्रता वाले तेल होते हैं। तीन मुख्य कैनाबिनॉइड्स टेट्राहाइड्रोकैनाबिनॉल THC भी कहा जाता है, कैनाबिडियोल CBD और कैनाबिनॉल जिसे CBN भी कहा जाता है, प्रत्येक अद्वितीय मनोविश्लेषण प्रभावों से जुड़े हुए हैं। उदाहरण के लिए THC उच्चतम मनोरंजक मारिजुआना है। इसके प्रभाव हैं जैसे कि उत्साह, एनाल्जेसिया, हल्का मतिभ्रम और बढ़ी हुई भूख। दूसरी ओर कैनाबिडियोल मनोविश्लेषणात्मक प्रभाव नहीं होता है और आमतौर पर उसे चिकित्सा मारिजुआना में शामिल किया जाता है क्योंकि इसमें एनाल्जेसिक, विरोधी भड़काऊ या भूख उत्तेजक और चिंता कम करने सहित कई प्रकार के प्रभाव होते हैं। भांग कैसे काम करता है यह समझने के लिए मस्तिष्क की एक श्लेष को यदि ध्यान से जूम करके देखा जाए, ये देखने के लिए कि दवाओं के बिना आमतौर पर उत्तेजना की प्रतिक्रिया कैसे प्रेरित होती है। आमतौर पर इलेक्ट्रिकल सिग्नल या एक्शन पोटेंशियल अक्षतंतु को एक्सॉन टर्मिनल तक ले जाते हैं, जिससे सिनैप्टिक वेसिकल से न्यूरोट्रांसमीटर रासायनिक संदेशवाहक को सिनैप्स में छोड़ दिया जाता है। न्यूरोट्रांसमीटर सिनैप्स में यात्रा करते हैं और पोस्ट सिनैप्टिक न्यूरॉन पर रिसेप्टर्स को बांधते हैं, जहां वे सेल को संदेश देते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर ने जब अपना काम कर दिया है, वह रिसेप्टर से खुद को अलग कर देते हैं, इधर उधर बिखर जाते हैं। वह एंजाइम्स द्वारा कम किए जाते हैं, प्रोटीन द्वारा उठाए जाते हैं, वह अपनी जगह पर लौट आते हैं। इस प्रक्रिया को रीअपटेक कहते हैं। जब कैनबिस लिया जाता है, कैनाबिनॉइड कंपाउंड कैनाबिनॉइड रिसेप्टर पर जाकर जुड़ जाता है, जो सेंट्रल व पेरिफेरल सिस्टम में मिलता है। वह कुछ प्रकार की कोशिकाओं में पाया जाता है, जैसे कि प्रतिरक्षा कोशिकाएं। इन रिसेप्टर्स को अक्सर एंडोजीनियस कैनाबिनॉइड्स द्वारा उत्तेजित किया जाता है। इन्हें एंडोकैनाबिनॉइड भी कहा जाता है। एक वास्तविक दुनिया का उदाहरण रनर्स हाई यानी उत्साह की भावना है, जो जोरदार अभ्यास के दौरान और उसके बाद होता है। इसमें कैनाबिनॉइड नामक अभ्यास के दौरान निकल जाता है, जिससे दौड़ने वाला कम चिंतित महसूस करता है। जिस तरह से ये काम करता है वह ये है, एंडामाइड को पोस्ट सिनैप्टिक डेंड्राइट से रिहा किया जाता है। यह प्रतिगामी यानी पीछे की ओर प्री सिनैप्टिक टर्मिनल प्री सिनैप्टिक में जहां वह कैनाबिनॉइड रिसेप्टर से जाके बंध जाता है, उस बिंदु पर इंट्रासेल्यूलर परिवर्तन होते रहते हैं, जो अंत में प्री सिनैप्टिक सेल के पर्दे में कैल्शियम और पोटेशियम के प्रवाह के बदलाव का कारण बनते हैं, जो नींव में बनने से रोकता है। तो प्री सिनैप्टिक तंत्रिका टर्मिनलों को गाबा व ग्लूटामेट जैसे न्यूरो को बंद कर देता है। यह न्यूरोनल उत्तेजना को कम कर देता है। इस प्रक्रिया को प्रीसिनेप्टिक निषेध कहा जाता है। जिस तरह से ये काम करता है वह ये है, एंडामाइड को पोस्ट सिनेप्टिक डेंड्राइट से रिहा किया जाता है। यह प्रतिगामी यानी पीछे की ओर प्रीसिनेप्टिक टर्मिनल में जहां कैनाबिनॉइड रिसेप्टर से जाके बंध जाता है, उस बिंदु पर इंट्रासेल्युलर परिवर्तन होते रहते हैं जो अंत में प्रीसिनेप्टिक सेल के पर्दे में कैल्शियम और पोटेशियम के प्रवाह के बदलाव का कारण बनते हैं, जो नींव बनने से रोकता है। तो प्रीसिनेप्टिक तंत्रिका टर्मिनलों को गाबा वो ग्लूटामेट जैसे न्यूरोट्रांसमीटर को बंद कर देता है, वे न्यूरोनल उत्तेजना को कम कर देता है। इस प्रक्रिया को प्रीसिनेप्टिक निषेध कहा जाता है। सारांश में पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन से एनानामाइड पूर्ण रूप से प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज पर रोक लगाता है, वह परिणाम में शांति की भावना देता है। क्योंकि टीएचसी का समान केमिकल संरचना है, अनांडमाइड जैसा यह कैनाबिनॉइड रिसेप्टर पर जाकर जुड़ता है, वह शरीर को समान भावना पैदा कर सकता है। यह कठिन रन का कठिन काम। वास्तव में कैनाबिनॉइड्स बेहद ही घुलनशील अणु हैं, वह यह केंद्रीय व परिधीय तंत्रिका में पहुंच जाते हैं। एंडोकैनाबिनॉइड ज्यादा रिसेप्टर्स को उत्तेजित करता है, वह एक लंबे समय का प्रभाव पैदा करता है। दो प्रकार के कैनाबिनॉइड रिसेप्टर्स हैं, कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन और टू। कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन ज्यादातर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में पाया जाता है, जैसे cerebral cortex, cerebellum, hippocampus, basal ganglia, hypothalamus व रीढ़ की हड्डी जैसे क्षेत्रों में अत्यधिक केंद्रित है। दो प्रकार के कैनाबिनॉइड रिसेप्टर्स हैं, कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन और टू। कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन ज़्यादातर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में पाया जाता है, cerebral cortex, cerebellum, hippocampus, basal ganglia, hypothalamus व रीढ़ की हड्डी जैसे क्षेत्रों में अत्यधिक केंद्रित है। कैनाबिनॉल कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन को बांधता है, मस्तिष्क के उन हिस्सों में गतिविधि को धीमा कर देता है जिसके परिणाम स्वरूप हल्का मतिभ्रम होता है, तनाव में कमी, बिगड़ा हुआ सीखने की क्षमता व स्मृति, परिवर्तित हरकत व तालमेल, समन्वय, भूख में वृद्धि व एनाल्जेसिया जैसे प्रभाव दिखते हैं। कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन की सक्रियता भी शरीर के अंतर्जात ओपियोइड प्रणाली को सक्रिय करता है, डोपामीन को केंद्रीय अकुबेंस में छोड़ देता है जहां आनंद व प्रतिफल की भावना उत्पन्न होती है। वह यह बताती है मार्ग क्यों व्यसनी हो सकता है। इसके विपरीत कैनाबिनॉइड टाइप टू प्रतिरक्षा प्रणाली की कोशिकाओं और परिधीय तंत्रिका टर्मिनलों पर पाया जाता है। कैनाबिडियोल कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप टू को बांधता है, उनकी गतिविधि को रोकता है, विरोधी भड़काऊ व एनाल्जेसिक प्रभाव देता है। टीएचसी दूसरी ओर कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप वन और कैनाबिनॉइड रिसेप्टर टाइप दोनों को बांध सकता है। इसके प्रभाव की विविधता विस्तृत है। अब कैनबिस के फार्माकोकाइनेटिक्स की बात पर निर्भर करते हैं। इसकी खपत स्मोक के माध्यम से है तो मौखिक रूप से। ज्यादातर कैनबिस को मनोरंजक उपयोगकर्ता स्मोक के माध्यम से, यानी सिगार जिसे जॉइंट या फिर पाइप वेपोराइजर के उपयोग से किया जाता है। भांग में टेट्राहाइड्रोकार्बिनोलिक एसिड नामक एक यौगिक जिसे गर्म करने पर साइकोएक्टिव टीएचसी बन जाता है। गर्म करने की प्रक्रिया वास्तव में टीएचसी को लगभग एक तिहाई नष्ट कर देती है। सांस बाहर फेंकते ही साइड स्क्रीन स्मोक जो धुआं सिगार या पाइप के अंदर रह जाता है, इसका कुछ ही हिस्सा अंदर लिया जाता है, वह फेफड़ों द्वारा समाया जाता है। अंदर लिया गया टीएचसी कुछ ही मिनटों में फेफड़ों से होते हुए खून तक पहुंचता है, वह दिमाग और शरीर के वसायुक्त ऊतकों में जमा हो जाता है। इसलिए धूम्रपान करने वाले भांग का प्रभाव मिनटों में महसूस कर सकते हैं, वह यह कई घंटों तक चल सकता है। दूसरी ओर एडिबल्स जैसे उपयोग उत्पाद है जिनमें भांग शामिल है और उन्हें टेट्राहाइड्रोकार्बिनोलिक एसिड को साइकोएक्टिव टीएचसी में बदलने के लिए गर्म किया जाता है। जब कोई व्यक्ति खाने योग्य पाचन एंजाइमों टीएचसी के बहुमत को तोड़ता है तो टीएचसी का केवल एक हिस्सा पीछे छोड़कर रक्त प्रवाह में अवशोषित किया जाता है। जठरांत्र संबंधी मार्ग से रक्त युक्त को पहुंचाया जाता है, जहां टीएचसी चयापचय को होकर 11 हाइड्रोक्सी डेल्टा नाइन्थ के गठन की ओर जाता है। यह टीएचसी की तुलना में कहीं अधिक शक्तिशाली है क्योंकि यह अधिक आसानी से रक्त मस्तिष्क की बाधा को भेद सकता है। यह काफी हद तक समझाता है कि जो व्यक्ति धूम्रपान के बजाय भांग का सेवन करते हैं वे अधिक तीव्र साइकेडेलिक लक्षणों का अनुभव करते हैं। ठीक है, एक सेकंड के लिए पीछे हटने दें और कहें कि आप आराम कर रहे हैं बिना अपने इनाम के रास्ते को उत्तेजित किए। इस स्थिति में आपका मस्तिष्क आपके दिल की दर, रक्तचाप और सामान्य अवस्था में होम्योस्टेसिस कहलाता है। मान लीजिए आपका बॉस आपको एक मैसेज भेजता है, अचानक आप घबराए और आपको पसीना आने लगेगा, आपके दिल की धड़कन भी बढ़ सकती है। जब आप अपने होम्योस्टेसिस के सामान्य स्तर से ऊपर हैं क्योंकि कुछ बदलाव आया है, है ना, लेकिन यह लंबे समय तक उस तरह नहीं रहता। वह मैसेज के बाद आपका मस्तिष्क इन स्तर को सामान्य रूप में ले आता है। भांग के लगातार प्रयोग से कुछ चीजें होनी शुरू हो जाती हैं। ऐसा कह सकते हैं जैसे यदि आप स्मोक या कुछ खाते हैं किसी खास वक्त या जगह पर, मान लीजिए पौष छह बजे खाना खाने के बाद आपको थोड़ी सी नींद आ सकती है, परंतु आप भूखे भी हैं व थोड़े घबराए भी। कल आपको स्कूल या काम पर जाना है तो आप खाना खाने के बाद कुछ खाएंगे, टीवी भी चलाएंगे जब तक आप सो नहीं जाते हैं। यह क्रिया आपका दिमाग पकड़ लेता है। अगली बार छह बजते ही पौष पर आपका दिमाग आपको याद दिलाता है उस बेहतरीन रात के बारे में जब आप चिप्स खाते हुए नेटफ्लिक्स पर मूवी देख रहे थे, जब आप उन्माद जैसा भी महसूस कर रहे थे और आप ये सब फिर से करना चाहते हैं। अब मान लीजिए छह बजे खाने के बाद रात्रि भोज, लेकिन आपके पास कोई भांग नहीं है। उस स्थिति में आप कल के काम के बारे में चिंतित हैं, लेकिन आपको विचलित करने और आपको थकान महसूस करने के बाद कोई भांग नहीं है, इसलिए आप सो नहीं सकते। आप चिड़चिड़े महसूस करते हैं और अतीत की तुलना में अधिक चिंतित महसूस करने लग जाते हैं। दो रात जब आप धूम्रपान करने में सक्षम थे, जब आप कैनबिस का उपयोग करना बंद कर देते हैं तो आपको मितली, चिड़चिड़ापन, चिंता और सोने में कठिनाई जैसे हल्के लक्षण दिखाई दे सकते हैं। ये लक्षण हालांकि घातक नहीं हैं, क्योंकि ब्रेन स्टेम में बहुत कम कैनाबिनॉइड रिसेप्टर्स हैं, इसलिए भांग के उपयोग से श्वसन और महत्वपूर्ण संकेत अप्रभावित हैं, लेकिन वे बहुत ही असुविधाजनक हो सकते हैं। बेचैनी और लालसा आपको फिर से धूम्रपान करने के लिए प्रेरित कर सकती है और आपको समस्याग्रस्त उपयोग और निर्भरता के उस पैटर्न को विकसित करने के लिए नेतृत्व कर सकती है। किशोरों में विशेष रूप से भांग निर्भरता विकसित होने का अधिक खतरा होता है, क्योंकि विकासशील मस्तिष्क के इनाम केंद्र भांग के फलदायक प्रभावों के प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं। याद रखें, एक साथ आग लगने वाले न्यूरॉन्स एक साथ तार करते हैं। जो लोग कम उम्र से भांग का भारी उपयोग करते हैं, वह उन लोगों की तुलना में विभिन्न इनाम मार्गों के साथ समाप्त हो जाएंगे। समस्याग्रस्त भांग का उपयोग और निर्भरता धूम्रपान की तरह व्यवहार की विशेषता है, जो अधिक वक्त या लंबे समय तक आपके द्वारा किया जाता है। नीचे काटने में असमर्थ, अत्यधिक समय बिताने या दवा का उपयोग करने और भांग की लालसा इसमें शामिल है। यदि आप भांग का उपयोग करना आपको एक समस्या और भी हो सकती है जो आपके काम करने की क्षमता, स्कूल जाने, शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने, खुशहाल व सकारात्मक निजी जीवन, स्वस्थ संबंधों पर नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है, खासकर यदि आप उन समस्याओं के होने के बावजूद भी उपयोग करना जारी रखते हैं। अंत में आप भांग पर निर्भर हो सकते हैं यदि आप इसके प्रभावों के प्रति सहिष्णुता विकसित करते हैं और उच्च महसूस करने के लिए अधिक आवश्यकता करते हैं। अंत में आप भांग पर निर्भर हो सकते हैं यदि आप इसके प्रभावों के प्रति सहिष्णुता विकसित करते हैं और उच्च महसूस करने के लिए इसके अधिक आवश्यकता महसूस होती है या यदि आप वापसी के लक्षणों का अनुभव करते हैं। भांग की निर्भरता व गंभीरता चिंता व अवसाद के विकास के साथ साथ स्किज़ोफ्रेनिया जैसे मनोवैज्ञानिक विकारों से जुड़ी हुई है। यद्यपि कार्य कारण की स्थापना करना कठिन है और यह भी संभव है कि व्यक्ति पहले से ही मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं के शिकार हों। भांग का उपयोग स्व औषधि के रूप में कर सकते हैं। भांग के दीर्घकालिक भौतिक प्रभावों पर शोध अभी भी जारी है। धूम्रपान, भांग और अति फेफड़ों, पुरानी ब्रोंकाइटिस और निमोनिया जैसे श्वसन संक्रमण के बढ़ते जोखिम के साथ साथ एक अस्थायी जुड़ाव के बीच एक संबंध प्रतीत होता है। दिल के दौरे व स्ट्रोक से भी संबंधित है। सब ठीक है। एक त्वरित पुनरावृत्ति के रूप में कैनबिस में टीएचसी स्वाभाविक रूप से होने वाली एंडोकैनाबिनॉइड न्यूरोट्रांसमीटर की नकल करता है और यूफोरिया की भावनाओं के माध्यम से उपयोग का सकारात्मक सुदृढ़ीकरण बनाता है और उपयोग के रोकने पर वापसी के लक्षणों से नकारात्मक सुदृढ़ीकरण बनाता है। लंबे समय से उपयोग दुर्लभ मामलों में निर्भरता का कारण बन सकता है, जो सामान्य रूप से कार्य करने के लिए भांग या टीएचसी पर निर्भरता है। सबसे प्रभावी उपचार में व्यवहार थेरेपी शामिल है। परिवार और दोस्तों से बहुत सारा प्यार और समर्थन भी शामिल है।
कोकेन, जिसे कभी-कभी कोक भी कहा जाता है, एक शक्तिशाली मनोविश्लेषक उत्तेजक है जो मस्तिष्क के कार्यों को कैसे बदल देता है, विशेष रूप से हम अपने आसपास कैसे महसूस करते हैं। कोकेन दक्षिण अमेरिका कोका पौधों की पत्तियों से आता है। इसका इस्तेमाल एक हज़ार वर्षों से किया जा रहा है। आधुनिक समय ये एक लोकप्रिय पार्टी ड्रग बन गया है क्योंकि कोकीन अवरोधों को कम करता है, उत्साह या खुशी की भावना पैदा करता है जो 15 से 90 मिनट तक रहता है। ये कैसे लिया जाता है, इसके आधार पर दुनिया भर में लगभग 18 मिलियन लोग कोकेन का उपयोग करते हैं और यह इसकी मजबूत क्षमता के कारण है। नशे की लत व ओवरडोज के लिए इस कारण से भी इसका भारी मात्रा में कई देशों में नियंत्रित किया जाता है। यह समझने के लिए कि कोकेन कैसे काम करता है, आइए मस्तिष्क के सिनैप्स को देखते हैं। आमतौर पर विद्युत संकेत या एक्शन पोटेंशियल अक्षतंतु को अक्षतंतु टर्मिनल तक ले जाते हैं, जहां वे सिनैप्टिक से न्यूरोट्रांसमीटर नामक रासायनिक दूतों को रिहाई से ट्रिगर करते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर सिनैप्स में यात्रा करते हैं, पोस्ट सिनैप्टिक पर रिसेप्टर्स को बांधते हैं, न्यूरॉन जहां वे कोशिका को संदेश देते हैं। जब न्यूरोट्रांसमीटर ने अपना काम खत्म कर दिया है, तब वह रिसेप्टर से खुद को अलग करते हैं, वह फैल जाते हैं, एंजाइम्स द्वारा हटाए जाते हैं, प्रोटीन द्वारा पकड़े जाते हैं, वह अपनी जगह वापस आते हैं, जिसे रीअपटेक कहते हैं। कोकेन कुछ न्यूरोट्रांसमीटर की रिहाई बढ़ा देता है। इसका सबसे बड़ा प्रभाव रीअपटेक रिसेप्टर का बंद होना प्री सिनैप्टिक एक्सॉन टर्मिनल पर रिसेप्टर्स को अवरुद्ध कर रहा है। ये दोनों हरकत न्यूरोट्रांसमीटर जैसे कि डोपामिन, नॉरएपिनेफ्रिन या सेरोटोनिन को सिनैप्स में लंबे समय तक रोकते हैं। उदाहरण के तौर पर जब डोपामिन की बढ़ी हुई सांद्रता दिमाग में इनाम मार्ग, जिसमें nucleus accumbens, ventral tegmentum, prefrontal cortex शामिल हैं, जो उत्साह, खुशी, उच्च भावनाओं का उत्पादन करते हैं, जो कोकेन से जुड़ा हुआ है। शारीरिक उच्च या हाइपर उत्तेजना की भावना पूरे मस्तिष्क में नॉरएपिनेफ्रिन सांद्रता के कारण होती है, जो पूरे शरीर में कई प्रकार के प्रभाव पैदा करती है, जैसे कि बढ़ी हुई ऊर्जा, संकुचित रक्त वाहिकाओं, अभिसरण पुतली, शरीर का बढ़ा हुआ तापमान, बढ़ी हुई दिल की धड़कन, रक्तचाप में वृद्धि। अंत में सेरोटोनिन का उच्च स्तर अधिक आत्मविश्वास से जुड़ा हुआ है। अब कोकेन किस प्रकार से रक्त व दिमाग में पहुंचता है? एक तरीका है खाना, परंतु पेट के एसिड द्वारा निष्क्रिय होती है जब तक ये क्षारीय के साथ मिश्रित नहीं होता। यह यकृत द्वारा भी चयापचय किया जाता है। कोकेन मुंह व एसोफेगस की कोशिकाओं को सिकोड़ता है ताकि उसे पचने में परेशानी ना हो। एक बहुत ही सीधा रास्ता है सूंघना, क्योंकि नाक के रास्ते से यह तेजी से अवशोषित हो जाता है या धूम्रपान करके भी फेफड़ों के माध्यम से अवशोषित होता है। सबसे तेज मार्ग है इंजेक्शन। आमतौर पर कोकेन तेजी से मस्तिष्क तक पहुंचता है। यह बर्ताव व इनाम के बीच के संबंध को मजबूत करता है, जो अंत में लत में बदल जाता है और यह लत ही व्यक्ति को फिर से कोकेन का इस्तेमाल करने पर मजबूर करती है। अब आपका मस्तिष्क संतुलन बनाने की पूरी कोशिश करेगा, और यदि आप कोकेन का लगातार इस्तेमाल करेंगे तो आपका मस्तिष्क में डोपामीन की बाढ़ आ जाएगी। नतीजतन ये डोपामीन रिसेप्टर्स को डाउन रेगुलेट करता है, जिसका अर्थ यह है कि रिसेप्टर अब सक्रिय नहीं है, वह अपना संदेश पोस्ट सिनैप्टिक न्यूरॉन को नहीं दे सकता है। यह उस प्रभाव को भी कम करता है जिससे मस्तिष्क में उचित मात्रा में डोपामीन निकलता है। और यदि आपको यूफोरिया जैसा महसूस करना है तो कोकेन की मात्रा और लेनी होगी, ताकि डाउन रेगुलेट रिसेप्टर को मनाने के लिए, क्योंकि आपके शरीर ने कोकेन के प्रभाव की आदत बना ली है। जितना कोकेन का इस्तेमाल उतना ही डाउन रेगुलेशन, परंतु जैसे ही कोकेन का इस्तेमाल कम हुआ वैसे ही रिसेप्टर फिर से धीरे धीरे रेगुलेट करना शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो हम कहते हैं आप आराम कर रहे हैं, अपने इनाम पथ उत्तेजक करने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है। इस स्थिति में आपका मस्तिष्क आपके दिल की दर, आपके रक्तचाप और जागने की स्थिति को बनाए रखते हैं। इस सामान्य अवस्था को होम्योस्टेसिस कहा जाता है। अब मान लें कि आपका क्रश आपको मैसेज भेजता है, अचानक आपको पसीना भी आएगा, आपके दिल की धड़कन तेज हो सकती है। अब आप अपने होम्योस्टेसिस से ऊपर हैं क्योंकि कुछ बदल गया है, है ना? परंतु यह सब ज़्यादा लंबे वक्त तक नहीं रहता। उस मैसेज के बाद आपका मस्तिष्क सब कुछ फिर से सतह पर ले आएगा। कोकेन के लगातार इस्तेमाल से कुछ चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं, या ऐसा कहें कि आप कोकेन एक खास वक्त या जगह पर लेते हैं, जैसे कि तीन बजे बेडरूम में, क्योंकि यह उत्तेजक है, यह आपकी हृदय गति, रक्तचाप व जागने सहित गति प्रदान करता है। आपका मस्तिष्क तेज है, परंतु यह पैटर्न पकड़ लेगा। अब अगली बार जब आप तीन बजे बेडरूम में आओगे, मस्तिष्क खुद ही सब कुछ कम करने लगेगा, क्योंकि यह जानता है कि जब भी आप कोकेन लेंगे सब कुछ फिर से बढ़ जाएगा। मान लीजिए कि फिर से तीन बजे आप बेडरूम में हैं, लेकिन कोकेन नहीं है। ऐसी स्थिति में मस्तिष्क सब कुछ कम कर देगा, पर बदलाव नशीले पदार्थ के प्रभावों के साथ नहीं गिने जाएंगे। वह व्यक्ति को अजीब लगेगा। इन्हीं को हम निकासी लक्षण भी कहते हैं। यह लक्षण उस बिंदु तक बने रह सकते हैं जहां खुद को सामान्य रखने के लिए आपको दवा का प्रयोग करना पड़े। यदि ऐसा है तो कहा जाता है कि वह नशीले पदार्थ पर निर्भर हैं। अब दूसरी तरफ मान लीजिए कि आप नशीले पदार्थ का प्रयोग किसी अनजान जगह पर करते हैं, जैसे कि पार्टी में ग्यारह बजे। वैसे ऐसी स्थिति में आपका शरीर नशीले पदार्थ के लिए तैयार नहीं है, वह कोई कोई शारीरिक संतुलन नहीं है जो इस दवा के प्रभाव से रोक सके। वैसे ऐसी स्थिति में आपका शरीर नशीले पदार्थ के लिए तैयार नहीं है, वह कोई शारीरिक संतुलन नहीं है जो इस नशीले पदार्थ के प्रभाव को रोक सके। अगर यदि ऐसा है तो इसकी वजह से है तो अधिक मात्रा में हो सकता है, यहाँ तक कि उस मात्रा में जहां व्यक्ति इसे सामान्य रूप से लेता था वह अक्सर ऐसा होता था। कोकेन के निकासी लक्षण ज़्यादातर दिमागी हैं, जैसे कि अवसाद, चिंता, थकान, एकाग्रता में कमी, लालसा, भूख में वृद्धि, अत्यधिक नींद, आरईएम नींद, समय में वृद्धि के कारण ज्वलंत सपने जैसे चीजें शामिल हैं। सबसे बुरे कोकेन के निकासी लक्षण इसके लगातार इस्तेमाल के बाद शुरू होते हैं। इस वक्त को क्रैश कहा जाता है, जहां लंबे वक्त के उपयोग के बाद मरने का ध्यान आना शारीरिक लक्षण जैसे कि जी मिचलाना, उल्टी आना व अत्यधिक बढ़े हुए किस्सों में शरीर पर कीड़ों के चलने का महसूस होना, ये लक्षण बहुत ही भयानक हैं। वह अक्सर लोगों को फिर से कोकेन का प्रयोग करने पर मजबूर कर देते हैं। इस प्रक्रिया को नकारात्मक सुदृढ़ीकरण बोलते हैं। यदि नशीले पदार्थ को रोका जाए तो इसके नकारात्मक परिणाम दिखते हैं, जो ज़्यादा नशा करने पर मजबूर करते हैं। डोपामीन द्वारा प्रेरित उन्माद भी सकारात्मक सुदृढ़ीकरण होता है। यह भी ज़्यादा नशे का प्रयोग करने पर मजबूर करता है। साथ में यह दोनों सकारात्मक व नकारात्मक सुदृढ़ीकरण कोकेन की लत को उत्तेजक प्रयोग विकार भी कहते हैं। DSM-5 के मुताबिक उत्तेजक प्रयोग विकार के निदान के लिए निम्न में से कम से कम दो बर्ताव का होना ज़रूरी है, जैसे कि अधिक उत्तेजक का उपयोग करना या इच्छित समय तक उपयोग करना, उत्तेजक के उपयोग में कटौती करने में असमर्थता, उत्तेजक के उपयोग में कुछ समय लगाना, उत्तेजक पदार्थों के सेवन के लिए तलब होना, उत्तेजक के उपयोग से काम, स्कूल या घर की जिम्मेदारियों पर असर पड़ना, उत्तेजक का उपयोग करना भले ही आवर्तक पारस्परिक समस्याओं के कारण हो, जरूरी गतिविधियों को छोड़कर उत्तेजक पदार्थ का उपयोग करना, शारीरिक हानिकारक परिस्थितियों में उत्तेजक का प्रयोग करना, उत्तेजक का प्रयोग करना भले ही ये शारीरिक व मानसिक समस्याओं को बढ़ा रहा हो। अंत में उत्तेजक की आदत बना लेना व उत्तेजक के कारण निकासी लक्षण महसूस करना। इनमें से यदि दो या तीन लक्षणों का होना है तो ये हल्का माना जाता है, चार या पाँच हो तो मध्यम माना जाता है, छः या अधिक हो तो इसे गंभीर माना जाता है। कोकेन की निर्भरता अक्सर अधिक मात्रा की उपयोग करवाती है, जिसे हर साल हजारों लोगों की मौत होती है। कोकेन की अधिक मात्रा का सेवन अतिताप का कारण बन सकता है, जहां शरीर का तापमान वास्तव में बढ़ जाता है। साथ ही सीजर होना, उच्च रक्तचाप यह उस बिंदु तक हो सकता है जिसके कारण आपको स्ट्रोक, मस्तिष्क रक्तस्राव, यहाँ तक कि दिल का दौरा भी पड़ सकता है। इन स्थितियों में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि व्यक्ति को शारीरिक रूप से स्वस्थ रखा जाए, श्वास प्रणाली को बचाया जाए, रक्तचाप सही से हो, आराम देने वाली दवाइयाँ जैसे कि डायज़ेपाम या लोराज़ेपाम मांसपेशियों को आराम देने व शरीर को ठंडा रखने में मदद करती हैं। अक्सर देखा जाए तो कोकेन की अधिक मात्रा का उपयोग मौत व लत की गंभीरता को बढ़ाता है। यदि खुद के द्वारा लिया जाए तो कोकेन का आधा जीवन कम होता है, वह ये लगभग पूरी तरह से एक घंटे में जिगर द्वारा चयापचय होता है। हालांकि कोकेन के साथ शराब का सेवन किया जाता है जो एक नया पदार्थ पैदा करता है, उसे कोकैथलीन कहा जाता है। कोकेथलीन में कोकेन के समान क्रियाएं की जाती हैं, लेकिन इसका आधा जीवन लंबा है। अधिक से अधिक योग्य प्रभाव शराब व कोकेन दोनों ही शरीर की प्रतिक्रियाओं को बढ़ाता है। दूसरे शब्दों में कोकेन को शराब के साथ लेना बदतर है इसके मुकाबले यह यदि अकेले लिया जाए तो। कोकेन की लत को उपचार करने के लिए बहुत ही कम विकल्प हैं। यह शोध से देखा गया है कि मोडाफिनिल एक ऐसी दवा जिसका प्रयोग नार्कोलेप्सी का इलाज करने में किया जाता है। एक अन्य दवा इबोगीन, जो दुनिया भर के कुछ देशों में की जाती है। परिणाम स्वरूप मनोचिकित्सा तकनीकों व सहायता समूह पर मुख्य रूप से ध्यान केंद्रित किया जाता है। इन पेशेंट पुनर्वास सेटिंग व आउट पेशेंट सेटिंग दोनों में ही किया जाता है। सब ठीक है, एक त्वरित पुनरावृत्ति के रूप में कोकेन का उपयोग डोपामीन, नॉरएपिनेफ्रिन व सेरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर के रीअपटेक को मस्तिष्क में होने से रोकता है व उत्साह की भावनाओं को पैदा करता है। लंबे समय तक उपयोग सहिष्णुता का कारण बन सकता है, जिसे प्राप्त करने के लिए बढ़ती खुराक की आवश्यकता होती है। समान प्रभाव, साथ ही निर्भरता, जो सामान्य महसूस करने के लिए कोकेन पर निर्भरता व निकासी से बचे। उपचार मुख्य रूप से चिकित्सा पर केंद्रित है, जैसे कि परिवार, मित्रों से प्यार व समर्थन बढ़ाना अहम है।